बैक्सीन को लेकर के ग्रामों में या फिर जो ऐसे एरिया जहां पर अशिक्षा है कुछ भ्रांतिया फैली हुई है जिसके अंतरगत बैक्सीन के बाद लोगों के बिमार पढ़ने की अफवाह फैली हुई है कई जगह पर और कई तरीके की अफवाह फैली हुई है जिसके कारण से लोग बैक्सीन लगवाने से बचे रहें लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है ये बैक्सीन पूरी तरीके से सुरक्षित है और सरल तरीके से लगाई जाती है हमारे साथ अमरनाज जी हैं जिन्होंने स्वाइम बैक्सीन लगवाई हुए उन से आए चर्चा करते हैं सबसे पहले हम आपका स्वागत करते हैं दखवरदार नियूज पर तो आपने वैक्सीन की दोनों डोज लगवाई थी हैं पहली डोज आपने कब लगवाई थी है या फिर कमजोरी आती तो पहली डोजे लगवाने के बाद आपको कैसा महसूल है अच्छा लगा हमको हल्की बुखार भासूस बाखी सब ठीक था जी तो बुखार आई तो पैरसीटम ने कोई गोली नहीं खाई तो बिना मेडिकल ट्रीटमेंट के ठीक थे यह बुखार कितने दिन तक आई थी लगवा हमको करीब हल्की आई थी एक दिन पर जब आपने दू अच्छा नहीं है जितने लोग लगवाते हैं पूरता सभी लगवाच पूरा घर पूरी तरीकिस प्रेक्सिनेटर हो चुका है और सबी लोग सब्सक्राइब तो जो हमारे हमें देख पार हैं जो हमारी जनता है तो उससे वैक्सीन को लेकर कि क्या पील करना चाहेंगे गलत सारा साल से लेके साथ साल स्क्राइब तक लगवानी चाहिए और वैक्सीन कहां पर रप्रफ हो सकते हैं जो कोरोना है एक भैंगर बिमारी है जिससे बचाओं का सिर्फ एक मात्रसाधन वैक्सिनेशन है तो इसलिए बिना किसी व्रांती के अफवाहों को ध्यान में ना देते हुए बैक्सीन लगवाईए और सुरक्षित रहिए हम अपने चैनल के माध्यम से, एक जिम्मधार नागरिक होने के माध्यम से, आप से अपील करते हैं, पूरे देश से अपील करते हैं, कि वैक्सीन, लगवाएं, स्वैम को और अपने परिबार के साथ समाज को भी COVID के खत्रे से बचाने की कोशिस करें मास्क लगाए रहें, सोसल डिस्टेंसिंग बनाए रहें, देखते रहें दखबरदान न्यूज, नमस्कार, धन्रबाद